दोस्तों स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel exammint पे। तो आज हम देखेंगे official answer key DFCCIL का कब आने वाला है। आयोग ने खुद बताया कि अपना जो आंसर की है वो कब रिलीज कर देगा। तो सीधे हम नोटिस पे ले चलते हैं, इधर उधर की बातें ना करते हुए सीधे आपको नोटिस ही दिखा देते हैं कब बोला है आयोग। ये आपके पास भी था एडमिट कार्ड, जैसे आप देखेंगे पीछे वाले पन्ने पे उसमें साफ साफ लिखा था कि परीक्षाओं के संचालन के 3 या 4 दिन बाद एग्जाम, आपको पता ही है एग्जाम हुआ था 27 तारीख के 30 तारीख तक, 30 सितंबर तक जो था एग्ज़ाम था। 3 से 4 दिन यानी 3 या 4 अक्टूबर तक आंसर की आने की संभावना है, पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि आयोग बता चुका है 3 से 4 दिन में ये आंसर की रिलीज़ कर देगा। तो और अब देख लेते हैं कि इसका कट ऑफ क्या जाने वाला है। पिछले साल के एग्ज़ाम के हिसाब से इस साल कट ऑफ क्या जाने, इसके पहले मैंने एक वीडियो बना चुके हैं, जो आप आई बटन लगा देंगे आप देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने कट ऑफ क्या बताया है। तो काफ़ी लोग उसमें कह रहे थे कि सर इसमें कट ऑफ जो है आप काफ़ी हाई बता रहे हैं, ऐसा नहीं होगा, कट ऑफ जो है 60 से 65 नंबर के बीच में रहेगा। भाई ऐसा कभी नहीं हो सकता कि जो है कट ऑफ है 60 से 65 के बीच में रहे। 60 यानी आप मान लीजिए आप 50% बता रहे हैं। आज के समय में किसी भी एग्जाम को लेकर देखा जाए, कुछ एग्जाम जो है सर्टेन एग्जाम जो है उसमें ही 50% कट ऑफ रह रहा है, लेकिन ऑलमोस्ट सभी एग्जामों में कट ऑफ जो है आप 70 से 80% के बीच में रह रहा है। ठीक है, तो इस समय जो पिछली साल की जो वैकेंसी थी, आप जूनियर एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए पिछली साल की जो ऐसे ही आया था जो एग्जीक्यूटिव ऑपरेशनल स्टेशन मास्टर के लिए, इसमें कुल 46,472 लोग फॉर्म को फिलअप किए थे और इसमें एग्जाम बस दिए थे कितना, 26,603 लोग एग्जाम दिए थे। ठीक है, और इस बार जो है कम से कम 1,40,000 कम से कम कैंडिडेट हैं और इसमें अटेंडेंस जो है 80 से 85%, मैंने पहले ही बता चुका था कि पिछली वीडियो में कि 80 से 85% तक जो अटेंडेंस रहा इस बार। तो कैसे आप कह सकते हैं कि जो कट ऑफ है 60 से 65 के बीच में रह सकता है। मेरी जो, और यहाँ पर देख सकते हैं पिछली बार जो कट ऑफ है हाईएस्ट कट ऑफ 98.75 रहा है और लोएस्ट कट 73.50 रहा है। जब पिछली बार इतना कम नहीं आ सका तो इस बार कैसे उम्मीद कर सकते हैं, जो कि पिछली बार आप फॉर्म भी कम पड़ा था, अप्लीकेंट भी कम थे और वैकेंसी मान लीजिए आधा था, लेकिन उसके हिसाब से रेशियो जो था वो ठीक ठाक था। अभी भी ये वैकेंसी थोड़ा सा बढ़ा है, तो वैकेंसी बढ़ने से मतलब ये नहीं है कि मतलब वो क्या बोलते हैं कट ऑफ कम जाएगा। कट ऑफ इसलिए कम नहीं जाएगा कि वैकेंसी के साथ साथ यहाँ पर एप्लीकेंट्स भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गए हैं और साथ में ये जो ऑनलाइन वाला जो हब चल रहा है इस समय, काफ़ी लोग भी घर रह के तैयारी करते हैं, काफ़ी नॉलेज गेन कर चुके हैं। तो इससे रिलेटेड जो है कट ऑफ हम बता दे रहे हैं, पिछले वीडियो में बताए थे 80 से 86 के बीच में रहने वाला है। ये डेफिनेटली श्योर रह जाइए कि जो कट ऑफ है 80 से 86 के बीच में ही रहेगा। ठीक है, अगर आपको लगता है कि क्या कट ऑफ रहने वाला है, मतलब मेरा जो अनुमान है मैं बता दिया हूँ, आपको लगता है कि कितना कट ऑफ रहने वाला है तो आप कमेंट दिया हुआ है, कमेंट में जाकर आप बता सकते हैं कि सर ऐसा नहीं है, इतना भी कट ऑफ जा सकता है। ठीक है, और जैसे ही आंसर की आता है, ऑफिशियली आंसर की आता है कितना कट ऑफ जा रहा है, उसकी वीडियो हम तुरंत बना देंगे। अगर आप वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी रिलेटेड वीडियो हम इस चैनल पर रेगुलरली अपडेट करते रहते हैं। तब तक के लिए thank you, देखते रहिए।